नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है आज के समय में bp के पेशेंट दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। कोई high blood pressure से परेशान है तो कोई लो bp का शिकार होते जा रहा है। और हाँ, मुझे पता है आप लोग ये जानने आए हैं कि normal bp kitna hona chahiye. यदि आपका bp हाई रहता है या लो रहता है तो आप बिल्कुल मत घबराइए, आपको सारी जानकारियाँ इस वीडियो में मिल जाएगा। यदि आपका blood pressure हाई रहता है उसको कैसे नॉर्मल करेंगे, यदि किसी का blood pressure लो रहता है हमेशा तो उसको कैसे लेवल में लाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। और हाँ, आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अब हम आते हैं अपने पॉइंट पर, normal bp कितना रहना चाहिए। देखिए, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार normal bp एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी होना चाहिए, लेकिन एक सौ तीस बाई अस्सी हो या एक सौ दस बाई सत्तर हो तब पर भी नॉर्मल ही माना जाता है। अब आइए आपको थोड़ा सा डिटेल में बताते हैं। अलग-अलग उम्र में blood pressure डिफरेंट हो सकता है। जैसे 18 से 25 एज वाले इंसान में एक सौ बीस बाई अस्सी या एक सौ दस बाई अस्सी होना चाहिए। वहीं 25 से 40 एज वाले लोगों में एक सौ तीस बाई अस्सी से कम होना चाहिए। 40 से 60 एज वाले लोगों में एक सौ पैंतीस बाई अस्सी या एक सौ चालीस बाई नब्बे से कम रहना चाहिए। 40 से 60 एज वाले लोगों में यदि bp एक सौ तीस बाई अस्सी रहे, ये बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि एक सौ चालीस बाई नब्बे यह बाउंड्री लाइन है, या आप इसे रेड लाइन भी बोल सकते हैं। इससे यदि ऊपर जाएगा तो आपका blood pressure हाई माना जाएगा। सो इस एज में आपको एक सौ चालीस बाई नब्बे से ऊपर नहीं जाना चाहिए, नहीं तो आप high blood pressure वाले कैटेगरी में आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अब बात करते हैं कि bp कितना कम होने पर लो माना जाएगा। तो अब समझिए, जब हमारे बॉडी में blood pressure नब्बे बाई पचास से नीचे होता है तो low bp वाले कैटेगरी में माना जाता है। अभी आप इस वीडियो में बने रहिए, क्योंकि अभी आपको बहुत सारी जानकारियां मिलने वाली है। So friend, high blood pressure जिस इंसान को हो जाता है तो उस रोग को हाइपरटेंशन कहते हैं। यदि bp लो हो जाए तो हाइपोटेंशन कहते हैं। इन दोनों के नाम में बस थोड़ा सा डिफरेंट है। बढ़े हुए bp को हाइपरटेंशन कहते हैं और घटे हुए bp को हाइपोटेंशन कहते हैं। अब मुझे उम्मीद है कि आप यहाँ तक समझ गए होंगे। यदि आपके पास थोड़ा और टाइम है तो इस वीडियो में बने रहिएगा। अब हम जानेंगे यदि किसी व्यक्ति का blood pressure हाई हो गया है तो उसे नॉर्मल कैसे करेंगे। देखिए, आपका bp हमेशा नॉर्मल रहे, इसके लिए आपको अपने lifestyle को नियमित रखना पड़ेगा। वैसे आप लोग जान करके हैरान होंगे कि high bp होने का कारण नमक नहीं बल्कि कुछ और है। Blood pressure हाई होने का दो सबसे बड़ा कारण, पहला आपका lifestyle गलत रहता है और सेकेंड आपका खान पान गलत रहता है। Lifestyle कहने का मतलब है कि कब सोना है, कब जगना है, रात को कितने बजे सोना है, सुबह में कितने बजे उठ जाना है, असल में तो आपको पता ही नहीं है।
साथ ही साथ क्या नहीं खाना चाहिए, क्या खाना चाहिए, ये चीज़ें आपको पता ही नहीं है। आजकल बहुत से लोग ऐसे करते हैं कि सुबह उठते हैं और सीधे सुबह सुबह चाय पीते हैं या तो दस ग्यारह बारह बजे खाना खाते हैं। आपको पता होना चाहिए कि सुबह कितने बजे नाश्ता करना है, कितने बजे खाना है। दोस्तों, आप लोग कहेंगे कि मेरे पास टाइम नहीं रहता है, मुझे ऑफिस जाना रहता है, ये काम वो काम। भाई, ज़िंदगी आपकी रहेगी तभी आप कोई काम को ढंग से कर पाएंगे। जब आपका ज़िंदगी ही नहीं रहेगा तो फिर कोई काम करने का मतलब ही नहीं होता। वैसे इस दुनिया में सभी लोग काम करते हैं ताकि अपने लाइफ को लंबा समय तक जिया जा सके। मुझे उम्मीद है कि आप ये सब जानकारियाँ समझ गए होंगे। यदि मेरा कहना माने तो आपका blood pressure हाई नहीं होगा। हम आपको सारी चीज़ें बताएंगे, सुबह में आपको कितने बजे उठना है, रात में कितने बजे आपको सोना है, सुबह उठने के बाद आपको क्या-क्या चीज़ें खाना है और क्या-क्या चीज़ें नहीं खाना है। यदि आपका blood pressure हाई रहता है हमेशा तो इस विधि को अगर अपनाएंगे तो आपका नॉर्मल हो जाएगा। अब हमारी बातों को ध्यान से सुनिएगा, जिसका blood pressure हमेशा हाई रहता है या लोग चाहते हैं कि हमारे इन फ्यूचर में कभी blood pressure हाई ना हो, तो सभी लोग आगे इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सुबह में चार बजे आपको उठना है, लेकिन दोस्तों सुबह में जल्दी उठने के लिए आपको रात में टाइम से सोना होगा, नहीं तो आप लेट से सोएंगे तो सुबह टाइम से नहीं उठ पाएंगे। यदि उठ भी गए तो नींद पूरी न होने के कारण दिन भर थकान जैसा बना रहेगा। दिन भर आप कोई काम नहीं कर पाएंगे, बीच बीच में आपको झपकियां आती रहेगी। सो फाइनली दोस्तों, आपको रात में ग्यारह बजे तक सो जाना है और मॉर्निंग में चार बजे उठकर सबसे पहले आपको थोड़ा सा गुनगुने पानी पीना है। उसके बाद आपको अपने पेट साफ करने के लिए लैट्रिन जाना है ताकि पेट अच्छे से साफ हो जाए। पेट साफ होने के बाद आपको एक गिलास पानी पीना चाहिए। कम से कम इतना टहलना चाहिए कि आपकी बॉडी से पसीना निकलने लगे। टहलने के बाद आप चाहें तो एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। अब आप सोचेंगे कि मुझे तो एक्सरसाइज आता नहीं है। एक्सरसाइज में आपको जो भी नॉर्मली आता है स्टार्टिंग उससे करिए, या तो आप हमारी दूसरी वाली भी वीडियो देख सकते हैं। उस वीडियो में हम आपको डिटेल से समझाए हुए हैं कि आपको एक्सरसाइज कैसे करना है, एक्सरसाइज करने के नियम, एक्सरसाइज किस किस पोज में कैसे कैसे करना चाहिए, सारी डिटेल उस वीडियो में है। अब इस वीडियो के लास्ट में ये भी जान लीजिए खाने में क्या खाएं और क्या न खाएं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं क्या न खाएं। मार्केट की चीज़ें नहीं खाना चाहिए। मैदा से बनी चीज़ें जैसे समोसे, bread, pakora, chowmein, burger, pizza या कोई भी ऑयली फूड, इन सब सारी चीज़ों को बिल्कुल अवॉइड करें। अब आप जान लीजिए क्या खाना चाहिए। मॉर्निंग टाइम में आप चना के साथ गुड़ ले सकते हैं, ये आपके शरीर में आयरन का कमी नहीं होने देगा। साथ ही साथ आप फ्रूट्स भी ले सकते हैं, उसमें केला या सेब वगैरह भी शामिल कर सकते हैं।
उसके बाद आपको सुबह में नौ बजे भर पेट भोजन करना चाहिए। अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, इसके ऊपर एक फुल डिटेल वीडियो बना दूंगा, यदि आप लोग comment करते हैं तो। सो फ्रेंड, आप लोग comment करके हमें बताइए कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक को बनाएं। और हाँ, यदि आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही स्वस्थ रहने की जानकारियाँ आप सभी को देता रहूँ। चलिए अब आप सभी लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.